आप सबका शिक्षा दृष्टि चैनल में स्वागत है। B.Ed/M.Ed प्रथम वर्ष के द्वितीय प्रश्न पत्र शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित कुछ संभावित प्रश्नों को लेकर मैं प्रस्तुत हुआ हूं, जिनकी परीक्षा में आने की संभावना है। आज हम लोग देखेंगे कौन-कौन से ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो परीक्षा के दृष्टि से महत्वपूर्ण है। ऐसे प्रश्न जिसमें सबसे पहले अति लघुत्तरीय प्रश्न, उसके बाद लघु उत्तरीय प्रश्न और फिर दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की चर्चा हम करेंगे। एक साथ तीनों कैटेगरी के प्रश्न इस वीडियो में बताए गए हैं। अति लघुत्तरीय प्रश्नों में जो अब तक परीक्षाओं में पूछे गए हैं उसमें है शिक्षा मनोविज्ञान का क्षेत्र, ये पूछा गया है। मनोविश्लेषणात्मक स्कूल, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, इसको आपको पढ़ना है। विकास की किशोरावस्था के विषय में, बालक के विकास में वातावरण की क्या भूमिका है, यह भी परीक्षा में पूछा जा चुका है। अधिगम स्थानांतरण क्या है, इसके विषय में पूछा गया है। बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत किसने दिया, रुचि की क्या परिभाषा है, व्यक्तित्व के विकास में योग की क्या भूमिका है, व्यक्तित्व आकलन के प्रक्षेपी विधि, इसमें प्रोजेक्शन मेथड, यौन शिक्षा का महत्व, ये परीक्षा में पूछा जा चुका है। शिक्षा मनोविज्ञान को परिभाषित कीजिए, अर्थ बताइए। अधिगम का क्या प्रत्यय है, बुद्धि की क्या प्रकृति है, व्यक्तित्व की क्या परिभाषा है, अनुबंधन क्या है, ये प्रश्न पूछा गया है। इसके बाद हम लघुत्तरीय प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। लघुत्तरीय प्रश्न की चर्चा करने से पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि जो अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं, जो 10 प्रश्न आपको करने होंगे परीक्षा में, उनकी जो शब्द सीमा होगी वो 50 शब्दों की होती है। 50 शब्द का मतलब आधे पेज परीक्षा में जो कॉपी मिलती है उसमें आधे पेज में आप कम से कम आधे पेज में इसका उत्तर देंगे। इसके बाद हम लघु उत्तरी प्रश्नों की तरफ बढ़ते हैं जो महत्वपूर्ण प्रश्न है।
इसमें जो प्रश्न अब तक परीक्षाओं में पूछे गए हैं, मनोविज्ञान से आप क्या समझते हैं? एक शिक्षक के लिए मनोविज्ञान का ज्ञान क्यों आवश्यक है? मनोविज्ञान के संरचनात्मक संप्रदाय और इसके योगदानों का विस्तृत वर्णन कीजिए। विकास की विभिन्न अवस्थाएँ क्या हैं? विकास के प्रत्येक अवस्थाओं की विशेषताएँ तथा इनकी समस्याओं का उल्लेख कीजिए। कोहलबर्ग के नैतिक विकास सिद्धांत की विवेचना कीजिए तथा इसके शैक्षिक निहितार्थ बताइए। अधिगम क्या है? अधिगम को प्रभावित करने वाले विभिन्न कारक कौन से हैं? वर्णन कीजिए। ये प्रश्न परीक्षा में पूछे गए हैं और साथियों, आपको मैं बताना चाहूंगा कि ये जो भी प्रश्न है महत्वपूर्ण, इन सब से संबंधित वीडियो चैनल पर लोड है। आप अभी समय है उसको एक बार, दो बार, तीन बार देखकर, समझकर अपने को तैयार कर सकते हैं। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। स्किनर का क्रिया प्रसूत सिद्धांत की विवेचना कीजिए तथा इसके शैक्षिक निहितार्थों की चर्चा उल्लेख कीजिए। वैयक्तिक भिन्नता क्या है? अंतः एवं अंतर विभिन्नताओं में विभेद कीजिए। बुद्धि क्या है? बुद्धि को परिभाषित, प्रभावित करने वाले विभिन्न कारकों का वर्णन करिए। व्यक्तित्व के प्रत्यय की व्याख्या कीजिए। आइजक के व्यक्तित्व सिद्धांत का वर्णन कीजिए। मानसिक स्वास्थ्य के विभिन्न सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। ये अगला हम आगे बढ़ते हैं। ग्यारहवां जो प्रश्न है महत्वपूर्ण, शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति का वर्णन कीजिए। शिक्षा और मनोविज्ञान एक दूसरे के पूरक हैं, इसको स्पष्ट कीजिए। अधिगम के अर्थ की व्याख्या करते हुए उसकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। विकास को प्रभावित करने वाले कारकों की विवेचना कीजिए। बुद्धि की प्रकृति और बुद्धि के कारक सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। व्यक्तित्व से आप क्या समझते हैं? विभिन्न विशेषताएं लिखिए। अधिगम के विभिन्न सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। समूह गतिशीलता से आप क्या समझते हैं? समूह गतिशीलता का शिक्षा में महत्व और सृजनात्मक बालकों की क्या विशेषताएं होती हैं, विशेषताओं की चर्चा करना है इसमें। व्यक्तित्व विकास में योग की भूमिका, योग योग की भूमिका क्या है? तो ये कुल 20 प्रश्न हैं जो लघु उत्तरीय प्रश्न के रूप में महत्वपूर्ण हैं, जो सिलेक्ट हुए हैं। 15 प्रश्न अति लघु उत्तरीय प्रश्न और इसके बाहर के कुछ महत्वपूर्ण जो प्रश्न लघु उत्तरीय और विस्तृत से भी बन सकते हैं। अब अगर आप लघु उत्तरीय और विस्तृत की तैयारी अच्छे से किए हैं तो अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को लिखने में आपको परेशानी नहीं होगी, आप उसका उत्तर आसानी से दे देंगे क्योंकि उसी में से अति लघु उत्तरीय प्रश्न बनते हैं। जो लघु उत्तरीय प्रश्न आपको लिखने होंगे उसकी जो शब्द सीमा होती है वह 200 शब्दों की होती है। 200 शब्द का मतलब लगभग दो पेज, डेढ़ से दो पेज 200 शब्द होता है। आपको मानसिक रूप से तैयार होकर परीक्षा में जाना है कि हमको लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर लगभग दो पेज या डेढ़ पेज देना है और अति लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर आधे पेज में देना है, इससे कम नहीं होना चाहिए। जो लिखेंगे इसमें मूल मूल बातें लिखेंगे, ज़्यादा बढ़ाने से समय नष्ट होगा और आप अपने जो मूल बिंदु हैं, मूल तथ्य हैं, उसको बताने से वंचित हो सकते हैं, समय कम पड़ सकता है। इसलिए ध्यान देकर आपको व्यवस्थित परीक्षा देनी है। दीर्घ प्रश्नों की चर्चा हम करेंगे। दीर्घ प्रश्न कौन-कौन से महत्वपूर्ण हैं परीक्षा की दृष्टि से। द्वितीय प्रश्न पत्र मनोविज्ञान, जिसमें पहला प्रश्न है अधिगम के लेविन के क्षेत्र सिद्धांत का विस्तृत वर्णन कीजिए तथा इसके शैक्षिक महत्व का उल्लेख कीजिए। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। बुद्धि परीक्षण क्या है? उदाहरण सहित शाब्दिक एवं अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण में अंतर बताना है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। परिभाषा कीजिए, सृजनात्मकता क्या है, क्या उसका अर्थ है, क्या परिभाषा है। आप एक सृजनात्मक बालक के विभिन्न विधियों का वर्णन, सृजनात्मक बालक कैसे निर्देशन करेंगे और सृजनात्मकता विकास से संबंधित जो विधियां हैं उसकी चर्चा करेंगे। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। रोर्शा का स्याही धब्बा परीक्षण और उसके गुण और दोषों का सविस्तार वर्णन करना, इसमें गुणों एवं दोषों का जो दूसरों लिखा है इसको आप दोषों पढ़ेंगे। विद्यालयों की विवेचना कीजिए, मनोविश्लेषणात्मक विद्यालय की विस्तृत व्याख्या कीजिए। इसमें जो मनोविश्लेषणात्मक विद्यालय की बात है इसकी चर्चा आपको करनी है।
इसमें मनोविज्ञान के विषय में आपको चर्चा करना है। ये विद्यालय इसमें दे दिया गया है, गलत टाइप हो गया है। विकास की विभिन्न अवस्थाएं लिखिए, बाल्यावस्था की विशेषताओं का की व्याख्या कीजिए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अंतर्दृष्टि सिद्धांत की व्याख्या कीजिए, सिद्धांत की शिक्षा में क्या उपयोगिता है, इसको भी बताना है। विभिन्न प्रकार के बुद्धि परीक्षणों की व्याख्या कीजिए, ये प्रश्न है। इसके अलावा आप जितना अधिक पढ़ सकते हैं आप पढ़ के तैयारी कीजिए। जो परीक्षा में महत्वपूर्ण है प्रश्न, जो परीक्षा के दृष्टि से, उसको लेकर मैं यहाँ पर प्रस्तुत हुआ। जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है उसको लिखने के लिए जो शब्द की सीमा है वो 500 शब्द होती है। 500 शब्द का मतलब लगभग 5 पेज आपको लिखने होंगे। ध्यान रहे कि आप जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उसी को दिखाएं, फालतू की चीज़ें इंगित करके महत्वपूर्ण चीज़ों से आप, हो सकता है कि समय आपको कम पड़ जाए, इसलिए जो महत्वपूर्ण बिंदु है उसका जिक्र करते रहें। और जो भी मनोवैज्ञानिक का नाम है, विद्वान का नाम है, लेखक का नाम है, उसको आप हाईलाइट करें, रेखांकित करें। परिभाषा, सूक्ति या जहां आपको लगे कि यह महत्वपूर्ण हो सकता है उसको हाईलाइट अवश्य करें, उसको रेखांकित करें या जैसे भी आप कर सकते हो, क्योंकि उसका प्रभाव परीक्षक के ऊपर ज़्यादा पड़ता है। तो साथियों अच्छे से तैयारी करें। वीडियो इन सब से संबंधित चैनल पर लोड है, उसको आप देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उससे भी आप देख सकते हैं। अगले पेपर जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उससे संबंधित हम प्रश्नों को लेकर शीघ्र ही प्रस्तुत होंगे।